कि आप कि अपिछ सब्सक्राइब करते हैं क्या आप ऐसे वेक्ति हैं जिने लोगों का नाम याद रखने में मुश्किल होती है चर्च में अगवे के रूप में मुझे हमेशा लोगों के नामों को अपने मन में याद रखना मुश्किल होता था और खास करके अक्सर मुझे इस तरह की समस्या हुआ करती थी लेकिन पहचान के लिए नाम तो बहुत ही महतपूर्ण होते हैं इसी के साथ संबन बनाने के लिए भी निश्चे नाम बहुत महतपूर्ण भूमी का निभाते हैं हम इस प्रोग्राम में परमेश्वर के बारे में चर्चा करते हैं और इस प्रोग्राम का नाम है डिवाइन कनेक्शन जब आप परमेश्वर के साथ में जुडते हैं जिसके बहुत से नाम है परमेश्वर है या इश्वरत्व है और ये सारे नाम अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-alग परसीतियों में परमेश्वर को दिये गए हैं यह सारे नाम हम्हें महतवपुर्ण पाथ सिखाते हैं जो हम अपने जीवन में सीख सकते हैं आपको याद होगा हमारे पिछले प्रोग्राम में हमने ऐलशदाए नाम के बारे में देखा था हमारे परमेश्वर तो सर्वशक्ति मान है हमने यहोवा रोफे भी नाम देखा हमने यह भी देखा कि वो यहोवा येरे है वो हमारे प्रभन करने वाले हैं वो हमारे बारे में सब को जानते हैं हमने यह भी देखा कि वो यहोवा शालोम है शांती के परमिष्वर इन नामों को देखते वे देखे यह नामः परमिष्वर के बारे में बहुतली पर्मिष्वर बाद बताते हैं आज हम एक और नाम देखेंगे जो हमारे जीवन के लिए बहुती मह्तलण हैं और वो है यहवा निसी इब्रानी भाषा में बुन्यादी रूप में इस नाम का अर्थ होता है कि प्रभु हमारा ज्हंडा है, परमेश्वर हमारा ज्हंडा है प्रभु हमारा ज्हंडा है आज ये मेरे लिए कितना महतपूर्ण है ये निर्गमन अध्या सत्रह वचन पंद्रह में पाया जाता है आए इस वचन को पढ़ते हैं तब मुसा ने एक वेदी बना कर उसका नाम यहोवा निस्सी रखा याने प्रभु मेरा ज्हंडा है ये संदर तो ध्यान देने वाली बात है यहां पर इस्राइली लोग मिसर से निकल कर कनान देश के और जा रहे थे और परमेश्वर उनकी अगवाई कर रहे थे इस्राइलियों ने परमेश्वर के अध्भुत कामों का अनुभव कर लिया था कुछ समय पहले उन्होंने अनुभव किया था कि मारा में परमेश्वर ने उनके लिया अध्भुत काम किया कडवे पानी को मीठे पानी में बदल दिया जब वो रिफिडिम नाम की जगह पर थे तो कुछ समय के लोग उनसे लड़ने के लिए आए थे हम इस भाग में अमालेकियों के बारे में पढ़ते हैं हम निर्गमन अध्या 17 में अमालेकियों के समय के बारे में यहाँ पर पढ़ते हैं कि अमाले की लोग उन से लड़ने के लिए आए थे और वो तो एसाओ के वन्शच थे, एसाओ से जन्मे थे वो कनान के पास में रहते थे और वो हमेशा इसराइल के शत्रू रहे हैं वो इसराइलियों से हमेशा लड़ते थे और जब इसराइली लोग रफिडीम में थे तो अमाले की लोग समू बनाकर इसराइल के विरुध में लड़ने के लिए आए थे उस समय मुसा जो अगवा था उसने यहोशू से कहा कि तुम इस युध में लड़ने जाओ मुसा ने कहा यहोशू तुम युध के लिए जाओ और मैं पाहड पर जाओंगा और हम अपनी लाठी को प्रभू से प्रातना करने के लिए उठाएंगे वो उस युध के लिए परमेश्वर पर आधारित थे तो यहोशू युध भूमी में युध करने के लिए गया लेकिन मुसा, हारून और हूर ये जो है वो तो पहाड की चोटी पर चले गया और युध उस समय चल रहा था इस भाग में एक दिल्चस बात को आप जरूर देखिए जब भी मुसा का हाथ उचे पर उठा होता था जबकि उसके हाथ में प्रभू की लाथी थी तब इस्राइली लोग जो थे वो तो युध में जीत रहे थे वो अमालेकियों को हरा रहे थे और जब भी मुसा का हाथ नीचे आता क्योंकि वो तो ठक गया था और तब उस समय इस्राइली लोग हार रहे थे तो यानि मुसा से ये जबरदस्ती की गई कि उसे वहाँ पर अपने हातों को उँचा उठाए रखना है तो हारुन और हूर ने वहाँ पर मुसा के हात उँचे उठाए रखें ताके इस्राइली लोग विजय पाते चले जाएं और जब वो युद्ध में जैवन्त हो गए और जब वो वापस आए तब उन्होंने ये अद्भुत नाम परमेश्वर के लिए रखा कि परमेश्वर हमारा जंडा है यानि परमेश्वर यहोवा निसी है परमेश्वर ने मुसा से कहा कि वो इस घटना को लिख ले और उसने कहा कि इसे तुम हस्तलेट पर लिखो और इसे स्मरन रखो और मुसा ने वेदी बनाई और उसका नाम रखा कि यहोवा परमेश्वर मेरा जंडा है यह सच में कितना महान नाम है यह महान विजय है यह तो अपने लोगों के लिए परमेश्वर की विजय को स्मरन करना है हमने भूतकाल में जो विजय प्राप्त की उसे हमेशा हम याद रखते हैं कुछ विजय हम हमेशा याद रखते हैं 1983 में जब भारत ने पहली बार वर्ल्ड कप जीता था मैं उसे कभी नहीं भूलता हूँ उस समय मैं नवी कक्षा में पढ़ रहा था और वो सच में कितना महान दिन था और यह तो याद रखने वाली बात है मैंने इसके बारे में बहुत कुछ कहा और मैगजीन में और यहां तक कि कितने तुभी लेखों में उसके बारे में लिखा गया जब पहली बार भारत में वर्ल्ड कप जीता तो हम खूद रहे थे नाच रहे थे हमने इसका बड़ा उच्सों मनाया उस समय भारती टीम के कप्तान कपिल देव जो अगवाई कर रहे थे हम उनकी तारीफ कर रहे थे विजय बहुत ही महतुपूर्ण है व्यत्तिगत रूप में महतुपूर्ण है देश के लिए यह महतुपूर्ण है जो भी टीम खेलती है वो तो विजय पर गौर करती है वचन के इस भाग में हम यह सीखते हैं कि विजय तो प्रभू की और से आती है हमारे जीवन में हम बहुत से चुनाउतियों का सामना करते हैं हमारे जीवन में हम अलग परिसितियों का सामना करते हैं जिसके लिए हमें प्रभू की मदद चाहिए जब आप एक्जाम के लिए पढ़ाई करते हैं जब आपको इंटर्वी के लिए जाना पढ़ता है हम जब भी जिन चुनाउतियों का सामना करते हैं जिन युद्धों में हम लड़ते हैं हम अपेक्षा करते हैं कि हम उसमें विजयी हो जाएं और इस घटना में हम देखते हैं कि जो विजय है वो तो सच में प्रभू से आई है इस वचन में से अच्छे से स्पष्ट बताया गया है मैं वचन 15 और 16 फिर से पढ़ना चाहता हूं निर्गमन 17, 15 और 16 तब मुसा ने एक वेदी बना कर उसका नाम यहुआ निसी रखा उसने कहा मेरे हाथ पर मेशुट के सामने उसके सिहासन के सामने उठाए गए थे इसलिए यहुआ अमालेकियों से पीडियों तक लड़ाई करता रहेगा इस तरह से मूसा ने कहां तो यह प्रभू का युद्ध है और इसलिए परमेश्वर हमारा ज्हंडा है यह तो इसराइल के जीवन में सच में कितनी महतुपूर्ण घटना थी यह हमें बहुत से पाट सिखा सकती हम कह रहे हैं कि परमेश्वर हमारा ज्हंडा है जो हर एक मुश्किलों में हमारी मदद करता है वो यहोवा निसी है जब हम इस नाम को देखते हैं जो मूसा ने परमेश्वर को देखते हैं तो हम सबसे पहले सीखते हैं कि युद्ध में जीतने के लिए हमें सबसे पहले उसमें लड़ना पड़ता है क्या आप कभी अकेले लड़ी हैं और शायद कई बार लोग इसकी कोशिश करते हैं लोन वसूल करने वाले कुछ ऐसा करना चाहते हैं जब आप परमेश्वर के साथ में मिलकर युद्ध लड़ते हैं तो निश्ची आप विजय पाएंगे शायद कई बार आप सोचे कि मुझ में इतने शक्ती है मेरे पास ग्यान है मुझे जो हतियार चाहिए सब है लेकिन यहां पर देखिए यहुशु के साथ में मिलकर यह सब लोग लड़ रहे थे और उसी समय मुसा पहाड के ऊपर उनके साथ था और प्रभू की और अपने हाथ उठाए हुए था मैं यहां पर देखता हूं कि युद्ध में और प्रभू की जो लाठी उठाई गए थी उसमें सीधा कनेक्शन है और मैंने आपको बताया है कि जब भी लाठी उठाई जाती तो इस्राइली लोग जीतते थे तो इसके पीछे विचार यही है कि परमेश्वर को उठाए वो आपका मार्ग दर्शक बने तभी आपका जीवन अर्थपूर्ण और सफल हो जाएगा केवल इसी घटना में नहीं केवल इसी घटना में नहीं लेकिन दूसरी घटनाओं में भी हम देखते हैं कि जब भी इस्राइली लोग युद्ध के ले गए उन्होंने परमेश्वर से मदद मांगी ये जानना तो दिल्चस्प है कि परमेश्वर आपके साथ में अपने हाथ मिलाते हैं और आपके लिए काम करते हैं मैं ये सोच रहा था कि मुसा के हाथ ऐसे ऊपर उठाए रहते और परमेश्वर युद्ध को जीट जाता क्यों यहोश्व के साथ में कुछ लोगों की जरूरत पड़ी कि वो जाकर अमाले की लोगों से युद्ध करें ये परमेश्वर का काम करने का तरीका है रभू ये नहीं कहते कि तुम शान्त रहो मैं सब कुछ कर लूँगा तुम्हें विजय मिल जाएगी वो अपनी संतानों के साथ में जुड़ना चाहते हैं तुम जाओ मैं तुम्हारे साथ रहोंगा यहां पर मूसा, हारून और हूर वहां पर थे कि मूसा के हाथ को उचा उठाए और ये उनकी विजय का एक भाग था पर मेश्वर हमें सिखा रहे हैं कि हम उस पर आधारित रहें जब भी मूसा का तो उपर था तो इसराएली लोग जीत रहे थे और इसलिए यहां पर जीतने के मामले में परमेश्वर की जो लाठी है वही तो मुक्षे चाबी है शायद आपके पास सामर्थ हो शायद आपके पास शक्ती हो, कार्यनीती हो लेकिन परमेश्वर चाहते हैं कि आप उस पर आधारित रहें मैंने पहला शामर्थ अध्या सत्रह वचन पैतालिस से सैतालिस तक एक दिल्चस्प बात पाई है और आप ये कहानी जानते हैं ये तो बाईबल की सबसे विख्यात कहानी है यहाँ पर डाउद गोलियत के विरुध में लड़ रहा था दाउद ने एक वाक्य कहा जो हमारे संदर में बहुत ही महतपूर्ण है दाउद ने पलिष्टी से कहा तू तो तलवार और भाला और सांग लिये हुए मेरे पास आता है परंतु मैं सेनाओ के यहवा के नाम से तिरे पास आता हूं जो इस्राइली सेना का परमेश्वर है और उसी को तूने ललकारा है आज के दिन यहुआ तुझको मेरे हाथ में कर देगा और मैं तुझको मारूंगा और तेरा सिर तेरे धर से अलग करूंगा और मैं आज के दिन पलिष्टी सेना के शव आकाश के पक्षियों और पृत्वी के जीवजंतियों को दे दूँगा तब समस्त पृत्वी के लोग जानेंगे कि इसराइल में एक परमेश्वर है और यहां समस्त मंडली जान लेगे कि यहवा तलवार या भाले के द्वारा जैवंत नहीं करता इसलिए कि संग्राम तो यहवा का है और वही तुम्हें हमारे हाथ में कर देगा उस दिन गोलियत की विरुध में दाओद में सच में कितनी महान विजय प्राप्त की थी और उसने जो वाक्य के हैं वो ध्यान देने के लिए महतपूर्ण है उसने कहा तु तलवार और भाला और सांग लिये हुए मेरे पास आता है परन्तु मैं सेनाओ के यहवा के नाम से तेरे पास आता हूँ जो इसराइली सेना का परमेश्वर है वो यह कह रहा है कि मैं आ रहा हूँ लेकिन मैं तो केवल परमेश्वर पर आधारित हूँ वही मेरा बल है इस युद्ध में जैवन्त होने के लिए वही मेरी मदद करेगा दोस्तों पहली बात कहूँगा जब आप परमेश्वर को सहयोग देंगे तो विजय निश्चे ही संभव है अगर आप अपने युद्धों में असफल रहे हैं तो आप सोचिए कि निश्ची आप जो कुछ भी कर रहे हैं उसमें परमेश्वर के लिए एक स्तान है क्या आपने वो परमेश्वर को समर्पित किया है क्या आपने अपना जीवन परमेश्वर को सौपा है मैं सोचता हूं यह आपके जीवन में बड़ा फर्क लेकर आएगा जब हम कहते हैं कि Parffaur हमारा ज्धन्डा है, यहुआ निसी, तो हम कह रहे हैं कि Parffaur के साथ मिन जुड़ते हैं और हम वजे कल इसके साथ काम करते हैं, येशु के संसार में आने के बाद इस दुनिया में जित्पने विश्वासी रहे हैं, हम अपने जीवन में निरंतर विजय पा रहे हैं और इशु हमें ये विजय देते हैं वो पाप और उसके सारे परिणामों पर हमें विजय देते हैं हम इस वचन से यही तो पाते हैं यश्या अध्या 11 वचन 10 से 11 में हम इस तरह से पढ़ते हैं ये भविश्वानी की गई है in that day the root of Jesus will stand as a banner for the peoples the nations will rally to him and his resting place will be glorious in that day the Lord will reach out his hand a second time to reclaim the surviving remnant of his people from Assyria, from lower Egypt, from upper Egypt and from Cush, from Elam, from Babylonia, from Hamath and from the islands of the Mediterranean यश्या अध्या 11 वचन 10 और 11 कहता है उस समय इशे की जड़ देश-देश के लोगों के लिए जहंडा होगी सब राज्यों के लोग उसे धूंडेंगे और उसका विश्रामस्तान तेजों में होगा उस समय प्रभू अपना हाथ दूसरी बार बढ़ा कर बचे हुऊं को जो उसकी प्रजा के रहे गए हैं अश्रूर से, मिस्र से, पन्नोस से, कुश से, एलाम से, शिनार से, हमाच से और समुद्र के दीपों से मोल लेकर छुडाएगा ये वचन येश्य मसी के बारे में कह रहा है उसे येश्य की जड कहां गया है जो की दाउद का पिता था इसलिए इस वचन के नुसार येश्य हमारा ज्हंडा होगा येश्य मसी हमारा ज्हंडा है और ये भविश्य के बारे में कहता है कि येश्य मसी हमारा ज्हंडा है और आज येश्य हमें विजय देते हैं रोमियो 8.37 कहता है कि इन सभी बातों में जिसने हम से प्रेम किया है उसके द्वारा हम जैवन से भी बढ़कर हैं ये विजय तो येश्य मसी में संभव है संदेश खत्म करने के पहले मैं आपको एक महतुपूर्ण बात बताऊ ये विजय जो परमेश्य हमें देते हैं हमें उसे स्मरण रखना चाहिए इसे पहचान लेना चाहिए और इसलिए परमेश्य और मुसा से कहते हैं तुम इसे लिख लो लोगों को इसे स्मरण करना चाहिए निर्गमन 17.14 तब यहुआ ने मुसा से कहां स्मरणार्थ इस बात को पुस्तक में लिख ले और यहुशु को सुना दे कि मैं आकाश के नीचे से अमालेकियों का स्मरण भी पूरी तरह से मिटा डालूँगा इस तरह से परमेश्य ने मुसा से कहां हमारा ज्हंडा होने के लिए हमें परमेश्य को धनिवाद देना चाहिए और उसने जो हमें विजय दी है उसे स्मरण करना उसका उत्सो मनाना है हम आज मुश्किलों में से होकर जाते हैं मैं मुश्किलों से जाता हूँ बाइबल कहती हमारा युद्ध लहू और मास से नहीं है इफिसिव अधियाए 6 वचन 12 और 13 में कहता है क्योंकि हमारा जो मल युद्ध है वो प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाकीमों से और उस दुष्ट की आत्मिक सेना से है जो की आकाश में है लेकिन आप विजय पास सकते हैं येशु मसी के साथ ये संभव है क्या आप उस पर भरोसा रखेंगे क्या आप अपना जीवन उसे सौपेंगे ताकि आपका जीवन विजय जीवन हो जाएं वो आपकी मदद करने और मार्गदर्शन करने के लिए तयार है आज परमेश्वर आपको आशिश दे Study the Word of God in a private and personal way through our online study website Contact Number झाल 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 झाल